नमस्कार दोस्तों, market sentiment क्या होता है, market sentiment किस तरह से इम्पैक्ट करता है market को और market कैसे चलता है। आप सुने होंगे सेंसेक्स, सेंसेक्स इसका मतलब क्या हुआ? सेन यानी सेंसेशनल, सेक्स, सेंसेक्स यानी सेंटिमेंट पे चलता है, सेन से सेंटिमेंट, और market में सेंटिमेंट काफ़ी मायने रखता है। market चल रहा है, अचानक कहीं वार हो गया तो market गिर जाएगा, अचानक कहीं तूफान आ गया तो market गिर जाएगा। इसीलिए इसे बोला जाता है सेंसेक्स, यानी सेंसेशनल होता है, सेंटिमेंट पे चलता है। market इंडेक्स और सेंटिमेंट का काम है, इसीलिए इसे सेंसेक्स नाम दिया जाता है। तो market sentiment में कौन से चीज़ हैं जो इम्पैक्ट करते हैं, कहाँ पे कौन सा न्यूज, कौन सा जियोग्राफिकल डेवलपमेंट और किस तरह से इकोनॉमिक इंडिकेटर होते हैं, ये सारे बिंदुओं पे अभी हम डिस्कस करेंगे। पहला है इकोनॉमिक इंडिकेटर। ये इकोनॉमिक इंडिकेटर होता क्या है? इकोनॉमिक इंडिकेटर में आता है विक्स। अब विक्स होता क्या है? विक्स का मतलब है वोलेटिलिटी इंडेक्स। वोलेटिलिटी इंडेक्स का मतलब है अगर market ग्रीड और फियर को दिखाता है, ये वोलेटिलिटी इंडेक्स में ग्रीड और फियर दोनों चीज रहता है। तो ये कहाँ से कहाँ तक घूमता है? ये 10 से 30 तक घूमता है, 10 से 30 तक जनरली रहता है। तो अगर ये 10 के ऊपर रहा तो इसका मतलब है कि ग्रीड बहुत ज़्यादा है, और अगर 30 के आसपास आ गया, अगर 10 के नीचे रहा तो इसका मतलब है ग्रीड ज़्यादा है, और अगर 30 के नीचे चल रहा है तो इसका मतलब फियर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, फियर आदमी में बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो गया है। तो ये विक्स जनरली आप देखे होंगे 10-12 दिखाता है, जब market में बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी होती है 10-12 दिखाता है, इसका मतलब है लोगों में ग्रीड बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और उसके चलते डेवलप market में बहुत ही उतार चढ़ाव, बहुत ही ज़्यादा अप्स डाउन्स देखने को मिलते हैं। तो इकोनॉमिक इंडिकेटर का पहला हो गया विक्स। दूसरा इकोनॉमिक इंडिकेटर में क्या आता है? न्यूज। न्यूज किस तरह के होते हैं? न्यूज हो गया जैसे आरबीआई, फेड का डेवलपमेंट कैसा है, आरबीआई ने इन्फ्लेशन रेट को किस तरह से मेंटेन कर रखा है, फेड जिस तरह से आरबीआई और फेड होता क्या है, आरबीआई यानी इंडिया का सबसे बड़ा रेगुलेटर, बैंकिंग रेगुलेटर जिसे आरबीआई बोला जाता है, और फेड का मतलब क्या होता है, जो यूएस का सबसे बड़ा रेगुलेटर, बैंकिंग रेगुलेटर, जिसको फेड बोला जाता है। तो ये लोग करते क्या हैं, ये लोग हर क्वार्टर में, हर तीन तीन महीना में अपने कंट्री में इन्फ्लेशन के आंकड़े को मेंटेन करते हैं, इन्फ्लेशन को मेंटेन करके रखते हैं। इनका काम है इन्फ्लेशन को मेंटेन करना, महंगाई को बढ़ने ना देना, और अगर महंगाई बढ़ रहा है तो उसको मेंटेन करना। तो कैसे मेंटेन करते हैं? अगर महंगाई बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ने का मतलब क्या है, यानी लोगों में पैसा बहुत ज़्यादा है और खर्चा बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, इसलिए डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसलिए इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रहा है। अब आरबीआई और फेड करता क्या है? आरबीआई और फेड करना, उसका करना क्या है, जब देखता है कि market में बहुत ज़्यादा इनफ्लो हो गया है, बहुत ज़्यादा पैसा फ्लोट हो रहा है, लोग बहुत ज़्यादा बाइंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गाड़ी खरीद रहा है, बहुत ज़्यादा घर खरीद रहा है, यानी महंगाई को बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, तब वो क्या करते हैं, रेपो रेट को बढ़ा देते हैं। अब रेपो रेट का बढ़ाने का मतलब क्या है? रेपो रेट का बढ़ाने का मतलब है लोन का रेट को बढ़ा देना। लोन का रेट बढ़ा देता है। लोन का रेट अगर बढ़ा देगा तो क्या होगा, लोग लोन लेना बंद कर देंगे। लोग लोन लेंगे भी तो टाल देंगे, बोलेंगे ठीक है अभी नहीं लेते हैं, उसका चेंजेस हो जाएगा, माइंड थोड़ा चेंज हो जाएगा, माइंडसेट थोड़ा चेंज हो जाएगा। किस तरह से माइंडसेट चेंज होगा कि जो लोन आपको मिल रहा था पाँच परसेंट में, उसे बोलेगा आप नहीं, आप ऐसा करो, आप छः परसेंट हम बढ़ा दे रहे हैं। बैंक में आप जाओगे आपको मिलेगा छः परसेंट में, सात परसेंट में, आठ परसेंट में। तो लोग क्या होंगे, लोन लेना बंद कर देंगे। तो इससे क्या होगा, market में जो खरीद परचेजिंग पावर था लोगों का, परचेजिंग माइंडसेट था, वो चेंज हो जाएगा। इसीलिए वो इन्फ्लेशन को बढ़ाया जाता है जब देखता है कि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। और जब इन्फ्लेशन कम हो रहा है तो उस हिसाब से भी देखा जाता है कि इन थोड़ा मेंटेन रखना, ऐसा नहीं कि गिरते रहना इन्फ्लेशन, उसको मैनेज किया जाता है, तब उसमें रेपो रेट को कम कर दिया जाता है। देखा जाता है कि market में कुछ डिमांड नहीं है, कुछ बिक नहीं रहा है, market मंदा पड़ा हुआ है, कहीं पे बाइंग नहीं हो रहा है, कहीं घर नहीं खरीद रहा है, कोई बाइक नहीं, कोई गाड़ी नहीं खरीद रहा है। तो ये जो इंडिकेटर्स हैं ये दिखाते हैं कि market में डिफ्लेशन आ, आ रहा है, market में इन्फ्लेशन नहीं है, यानी लोगों में बाइंग का माइंडसेट नहीं क्रिएट हो पा रहा है। उस हालत पे क्या करते हैं गवर्नमेंट, रेपो रेट को कम कर देते हैं। रेपो रेट को कम करने का मतलब क्या है, लोन का रेट को घटा देना। लोन आपको पाँच परसेंट में मिलने लगेगा। आप कुछ एक दो साल पहले आपका इंडिया में भी ये सिनेरियो था कि लो, लोन का रेट बहुत ही कम हो गया, तो होम लोन पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट, सात परसेंट तक आ गया था, छः परसेंट तक भी आ गया था, कोई कोई बैंक दे रहे थे।
और अभी क्या हो गया, अभी साढ़े आठ नौ परसेंट तक का रेट चल रहा है होम लोन का। तो ये चीज़ होता है जब देखा जाता है कि market में बाइंग नहीं आ रहा है, market में परचेजिंग पावर नहीं आ रहा है, तो देखा जाता है कि इसको बढ़ाना है, यानी डिमांड को बढ़ाना है, महंगाई को कंट्रोल करते हुए market इकोनॉमी में जो परचेजिंग चीज़ जो रुक गया है, परचेजिंग पावर जो रुक गया है, उसको आगे बढ़ाना है। तो इसीलिए रेपो रेट को गिरा दिया जाता है, ताकि लोन को सस्ता कर दिया जाता है, ताकि लोग खरीद सके, ज़्यादा कार खरीद सके, ज़्यादा घर खरीद सके, जिससे इकोनॉमी में बूम आए। इनके अलावा और भी जैसे जो एफ एम सी जी चीज़ हुए हैं, जो मूविंग चीज़ हुए, जैसे आपका टीवी, फ्रिज, ये सारे चीज़ में जो तेज़ी आ सके। फिर डिमांड और सप्लाई इसी से मैनेज होता है। अब डिमांड और सप्लाई, जहाँ पे ज़्यादा डिमांड होगा वहाँ पे सबसे ज़्यादा महंगाई भी बढ़ेगा, जहाँ पे डिमांड कम होगा वहाँ महंगाई गिरेगा। तो डिमांड सप्लाई पे आरबीआई रेपो रेट को कम और ज़्यादा करती है। नेक्स्ट है बॉन्ड। बॉन्ड को किस तरह से मैनेज करती है? जब देखा जाता है कि market में गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और पैसा इमीडिएट चाहिए, तो क्या करते हैं गवर्नमेंट, जैसे आरबीआई हुआ या फेड हुआ, अमेरिकन गवर्नमेंट हुआ, चाहे इंडियन गवर्नमेंट हुआ, चाहे इकोनॉमी के कोई भी कंट्री हुए, उसको फंड चाहिए market से उठाने के लिए, तो क्या करते हैं, बॉन्ड इशू करते हैं। या कोई कंपनी को बॉन्ड चाहिए, कोई भी, जैसे हमारे यहाँ है रिलायंस है, टाटा है, उनको बॉन्ड चाहिए, बिरला है, और उनको पैसा चाहिए, उनको पैसा चाहिए तो पैसा कहाँ से लेंगे, वो बॉन्ड इशू करेंगे। और इसी तरह से गवर्नमेंट को भी अपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, अपने डे टू डे वर्क के लिए भी उनको भी पैसा चाहिए होता है, तो वो क्या करते हैं, बॉन्ड इशू करते हैं। अब बॉन्ड इशू अगर वो ज़्यादा रेट पे कर दिए तो क्या होगा, sharemarket पे उसका गलत इम्पैक्ट होगा। यानी बॉन्ड का रेट अगर इंटरेस्ट ज़्यादा है तो sharemarket गिरेगा। क्यों गिरेगा? क्योंकि बॉन्ड एक सेफ हेवन माना जाता है। लोग सारा पैसा sharemarket से निकाल के बॉन्ड में एंट्री करवाएंगे और इससे क्या होगा, sharemarket गिरेगा, बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा। तो और अगर बॉन्ड का प्राइस नीचे आ रहा है, बॉन्ड का प्राइस अगर नीचे है तब क्या होगा, sharemarket ऊपर जाएगा। क्यों नीचे जाएगा? क्योंकि बॉन्ड में पैसा बन नहीं रहा है, एक फिक्स इंस्ट्रूमेंट होता है, सात आठ परसेंट से ज़्यादा मिलता नहीं है। अब उसे ज़्यादा लोगों को ज़्यादा पैसा चाहिए, ज़्यादा हेवी मात्रा में इंटरेस्ट चाहिए, तो लोग फिर इक्विटी market की ओर मूव करते हैं। तो इसीलिए बॉन्ड भी market को इम्पैक्ट करवाता है, marketsentiments को इम्पैक्ट करता है। अब होता है ट्रेड बैलेंस किस तरह से रिटर्न एंड सेफ्टी देखा जाता है कि किस तरह से रिटर्न और सेफ्टी है बॉन्ड में, वो देखा जाता है। और ट्रेड बैलेंस देखा जाता है कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट का आंकड़ा कैसा आया है। अगर कोई कंट्री ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहा है, एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहा है, इंपोर्ट कम कर रहा है, इसका मतलब क्या है, कंट्री में पैसा बाहर जा रहा है। इंपोर्ट कर रहा है, इसका मतलब पैसा ज़्यादा खरीद रहा है, तो क्या होगा, वो कंट्री में ट्रेड बैलेंस जो है गड़बड़ है। अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहा है, इंपोर्ट कम कर रहा है, इसका मतलब है क्या हुआ कि माल ज़्यादा बेच रहा है, पैसा ज़्यादा आ रहा है उसके पास, और माल जो खरीद रहा है किसी अलग कंट्री से जो सामान खरीद रहा है वो कम मात्रा में खरीद रहा है, तो उसके मात इसका मतलब क्या हुआ, कंट्री में डेवलपमेंट हो रहा है। अगर एक्सपोर्ट करके ज़्यादा पैसा कमा रहा है, जैसे यूएस करते हैं, यूके करते हैं, फ्रांस करते हैं, जितना डेवलप कंट्री है वो उस तरह से बिजनेस करते हैं, तो उनका क्या है, एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है, इंपोर्ट कम होता है, पैसा ज़्यादा आ रहा है कंट्री में, एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, माल ज़्यादा बेच रहे हैं बाहर, और पैसा उनका जो बाहर की कंट्री में जो पैसा जो खरीद रहे हैं, इंपोर्ट जो कर रहे हैं, उनको पैसा जा कम देना पड़ रहा है। तो जिनका ट्रेड बैलेंस अच्छा रहता है, जो जो कंट्री का ट्रेड बैलेंस अच्छा है वो उसका वो कंट्री अपने आप डेवलप करता है, क्योंकि पैसा अपने आप आ रहा है, और पैसा जब आ रहा है तो कंट्री डेवलपमेंट होगा, कंट्री वो जो पैसा है इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्चा होगा और अलग-अलग सेक्टर्स में खर्चा होगा। तो इसका इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा कि कंट्री डेवलप दिखेगा, कंट्री में डेवलपमेंट दिखेगा, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा दिखेगा। ये सारे चीज़ें जो market sentiment को चलाते हैं। तो कौन-कौन से हम बताएं, जैसे आरबीआई फेड का जो डिसीजन है, इन्फ्लेशन रेट का कम करना, ज़्यादा करना, रेपो रेट को कम करना, ज़्यादा करना, ये सारे चीज़ market को सेंटिमेंट को बिगाड़ते हैं और अच्छा बनाते हैं। अगर इन्फ्लेशन रेट रेपो रेट अगर कम करता है तो market में तेज़ी आता है, रेपो रेट अगर बढ़ाता है तो market में मंदी आता है। बॉन्ड market किस तरह से इम्पेक्ट करता है, हमने बताया कि बॉन्ड का रे, रेट अगर बढ़ा दिया गवर्नमेंट तो वहाँ पे इन जो है आ, sharemarket में उसका इम्पैक्ट देखने को मिलता है, sharemarket गिरने लगता है। और अगर बॉन्ड का रेट कम कर दिया तो sharemarket बूम होता है। उसी तरह से रिटर्न और सेफ्टी देखा जाता है बॉन्ड market में। ट्रेड बैलेंस जिसका अच्छा है, ट्रेड बैलेंस यानी एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है, इंपोर्ट कम हो रहा है, तो कंट्री डेवलप कर रही है, यानी पैसा आ रहा है उसके पास। और अगर कोई कंट्री इंपोर्ट ज़्यादा कर रहा है, पैसा ज़्यादा मंगा रहा है, ज़्यादा सामान खरीद रहा है, एक्सपोर्ट कम कर रहा है, जैसे इंडिया में एक्सपोर्ट इंपोर्ट बहुत ही कम मात्रा में होता है, इसलिए इंडिया उतना डेवलप नहीं हो पाता है जिस तरह से यूएस, यूके, फ्रांस इस तरह से डेवलप है। तो ये सारे चीज़ है जो market sentiment को बिगाड़ते हैं और अच्छा बनाते हैं।
तो ये हुआ सारा ज्योग्राफिकल न्यूज़ में कि किस तरह से इकोनॉमिक इंडिकेटर जैसे भिक्स हमने बताया, ग्रीड फेयर किस तरह से चेंज होता है, न्यूज़ किस तरह से market को इम्पैक्ट करता है, ज्योग्राफिकल डेवलपमेंट किस तरह से market को इम्पैक्ट करता है। जैसे रसिया इजराइल का वार हुआ, अभी पाकिस्तान ईरान का अभी वार हुआ था, जिस तरह से नाइन एलेवन हुआ था, जिस तरह से 2008 का क्राइसिस हुआ था, तो किस तरह से जियोग्राफिकल ज्योग्राफिकल जो डेवलपमेंट होते हैं, जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट जो होते हैं, वो market को इम्पैक्ट करते हैं। जैसे 2008 का क्राइसिस में क्या हुआ था, अमेरिका का एक बैंक है लेहमान ब्रदर्स, वो क्रैश हो गया। वो पता चला कि उसका जो लोन है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और उसका अकाउंट में पैसा नहीं, लोगों में पैनिक हुआ और लोग पैसा वहाँ से निकालने लगे, तो वो बैंक क्रैश हो गया था और उसी का इम्पैक्ट पूरा वर्ल्ड market में देखा था। market बहुत हेवी मात्रा में टूटा था। नाइन इलेवन का जब हुआ था वार, नाइन इलेवन का जिस तरह से हुआ था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे, वहाँ पे हमला हुआ, लेकिन पूरा sharemarket गिर गया था। इसी तरह से रसिया इजराइल का जब हुआ था, वहाँ पर भी market का इम्पैक्ट देखने को मिला था। तो जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट से भी market sentiment अप मूव होते रहते हैं। उसके बाद होता क्या है, जैसे big financial events, big financial events में जैसे अभी हमने डिस्कस किया, आरबीआई का मीटिंग हुआ, फेड का मीटिंग हुआ, अभी जैसे बजट आने वाला है एक तारीख को, एक फरवरी को, तो उसका इम्पैक्ट हुआ। सेंट्रल इलेक्शन जैसे 2024 में होने वाला है, तो या, कुछ दिनों में ही इसका अनाउंसमेंट होगा। तो इस सारा, ये सारे जो बिग फाइनेंशियल इवेंट्स हैं या जो पॉलिटिकल इवेंट्स हैं, ये market के सेंटिमेंट को चलाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट होता है role of greed and fear का। तो market ऑल अबाउट ग्रीड और किस तरह से फियर है। ग्रीड market में ज़्यादा रहेगा तो market तेज़ी करेगा और market में फियर रहेगा तो market में मंदी आएगा। ग्रीड market को बढ़ाता है। market जब ग्रीड होता है तो लोग सोचते हैं और खरीदें और खरीदें और खरीदें, और market को बढ़ता चला जाता है। फियर जब होता है तो सोचता है market में गिरने ते गिरावट होने वाला है, अब क्या करें, अब माल बेच देते हैं, सब शेयर बेच देते हैं, अब उसी उसी हिसाब से फिर market गिरने लगता है। तो रोल ग्रीड एंड फियर्स का है जो बताता है विक्स। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हमने सेंटिमेंट market के बारे में बताया। कैसा लगा जानकारी, लाइक से सब्सक्राइब कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।